श्री रामचरितमानस कथा प्रेमियों को जय सिया राम राम राम। श्री रामचरितमानस अयोध्या कांड दोहा नंबर एक सौ बत्तीस से अर्थ सहित पढ़कर सुना रहे हैं। चैनल को सपोर्ट करें। आज का प्रसंग है श्री राम सीता लक्ष्मण सहित चित्रकूट में निवास, कोल भील द्वारा सेवा। मंगल भवन अमंगल हारे, प्रभु से दशरथ अजर बिहारी। राम सिया राम जय जय राम। चित्रकूट महिमा अमित कही महामुनि गाय। आए नहाए सरित बर सिय समेत दो भाई। महामुनि वाल्मीकि जी ने चित्रकूट की अपरिमित महिमा बखान कर कही। तब सीता जी सहित दोनों भाइयों ने आकर शेष नदी मंदाकिनी में स्नान किया। रघुबर कहो लखन भल घाटू, करहूँ कतहूँ अब ठाहर ठाटू। लखन देख पै उतर करारा, चहु दिस फिरो धनुष जिम नारा। श्री रामचंद्र ने कहा, लक्ष्मण बड़ा अच्छा घाट है, अब यहीं कहीं ठहरने की व्यवस्था करो। तब लक्ष्मण जी ने पयस्विनी नदी के उत्तर के ऊंचे किनारे को देखा और कहा कि इसके चारों ओर धनुष के जैसा एक नाला फिरा हुआ है। नदी पनाच सरसम दम दाना, सकल कलुष कल साउज नाना। चित्रकूट जनु अचल अहेरे, चुकई न घात मार मुढ़ फेरी। नदी मंदाकिनी उस धनुष की प्रत्यंचा डोरी है और सम दम दान बाण है। कलयुग के समस्त पाप उसके अनेकों हिंसक पशु रूप निशाने हैं। चित्रकूट की चित्रकूट ही मानो अचल शिकारी है, जिसका निशाना कभी चूकता नहीं और जो सामने से मारता है। अस कहीं लखन ठाव दिख रावा, थल बिलोक रघुपर सुख पावा। रम्यो राम मनु देवन जाना, चले सहित सुर थापित प्रधाना। ऐसा कहकर लक्ष्मण जी स्थान दिखलाया। स्थान को देखकर श्री रामचंद्र ने सुख पाया। जब देवताओं ने जाना कि श्री रामचंद्र जी का मन यहाँ रम गया, तब वे देवताओं के प्रधान थवई मकान बनाने वाले विश्वकर्मा को साथ लेकर चले।
कोल किरात बेस सब आए, रचे परन तिन सदन सुहाए। बरन न जाए मंज दोय साला, एक ललित लघु एक विशाला। सब देवता कोल भीलों के वेश में आए और उन्होंने दिव्य पत्तों और घासों के सुंदर घर बना दिए। दो ऐसी सुंदर कुटिया बनाई जिसका वर्णन नहीं हो सकता। उनमें एक बड़ी सुंदर छोटी सी थी और दूसरी बड़ी थी। मंगल भवन अमंगल हारे, प्रभु दशरथ अजर बिहारी। राम सिया राम जय जय राम, लखन जानकी सहित प्रभु राजत रुचिर निकेत। सो मदनो मुनि बेस जनो रति ऋतुराज समेत। लक्ष्मण जी और जानकी जी सहित प्रभु श्री राम जी सुंदर घास पत्तों के घर में शोभायमान हैं। मानो कामदेव मुनि का वेश धारण करके पत्नी रति और बसंत ऋतु के साथ सुशोभित हो। मास परायण सत्रहवा विश्राम। अमर नाग किन्नर दिश पाला, चित्रकूट आए ते काला। राम प्रणाम केन सब काहू, मुदित देव लहे लोचन लाहू। उस समय देवता नाग किन्नर और दिगपाल चित्रकूट में आए और श्री रामचंद्र जी ने सब किसी को प्रणाम किया। देवता नेत्रों का लाभ पाकर आनंदित हुए। बरस सुमन कह देव समाजो, नाथ सनाथ भये हम आजो। कर बिनते दुख दुसह सुनाए, हर्षित निज निज सदन सिधाए। फूलों की वर्षा करके देव समाज ने कहा, हे नाथ, आज आपका दर्शन पाकर हम सनात हो गए। फिर विनती करके उन्होंने अपने दुसह दुख सुनाए और दुखों के नाश का आश्वासन पाकर हर्षित होकर अपने अपने स्थानों को चले गए। चित्रकूट रघुनंदन छाए, समाचार सुन सुन मुनि आए। आवत देख मुदित मुनि बंदा, केन दंडवत रघुकुल चंदा। श्री रघुनाथ जी चित्रकूट में आ बसे हैं। ये समाचार सुन सुनकर बहुत से मुनि आए। रघुकुल के चंद्रमा श्री रामचंद्र ने मुदित हुई मुनि मंडली को आते देखकर दंडवत प्रणाम किया। मुनि रघुबर लाय उर ले, सुफल होन हित आशीष देही। श्री सौमित्र राम छवि देखें, साधन सकल सफल कर लेखनी।
साधन सकल सफल कर लेखई। मुनिगण श्री रामचंद्र जी को हृदय से लगा लेते हैं और सफल होने के लिए आशीर्वाद देते हैं। वे सीता जी, लक्ष्मण जी और श्री रामचंद्र जी की छवि देखते हैं और अपने सारे साधनों को सफल हुआ समझते हैं। जथा जोग सन्मान प्रभु विदा किए मुनिबन, करहि जोग जप जाग तप निज आस में सुछन। प्रभु श्री रामचंद्र ने यथायोग सम्मान करके मुनि मंडली को विदा किया। श्री रामचंद्र जी ने आ जाने से वे सब अपने अपने आश्रमों में अब स्वतंत्रता के साथ योग, जप, यज्ञ और तप करने लगे। यह सुधि कोल किरातन पाए, हर से जन नौ निध घर आए। कंद मूल फर भर भर दोना, चले रंक जनु लूटन सोना। ये श्री रामचंद्र जी के आगमन का समाचार जब कोल भीलों ने पाया तो वे ऐसे हंसते हुए मानो नौ निधियां उनके घर ही आ गई हों। वे दोनों में कंद मूल फल भर भर कर चले, मानो दरिद्र सोना लूटने चले हों। तिन महाजिन देखे दो बाता, अपर तिन पूछे मगु जाता। कहत सुनत रघुबीर निकाये, आए सबन देखे रघुराए। उनमें से जो दोनों भाइयों को पहले देख चुके थे, उनसे दूसरे लोग रास्ते में जाते हुए पूछते हैं। इस प्रकार श्री रामचंद्र जी की सुंदरता कहते सुनते सबने आकर श्री रघुनाथ जी के दर्शन किए। करहि जोहार बेट धरे आगे, प्रभु बिलो कहें अति अनुरागे। चित्र लिखे जनु जहाँ ता ठाड़े, पुलक शरीर नयन जल बाढ़े। भेंट आगे रखकर वे लोग जोहार करते हैं और अत्यंत अनुराग के साथ प्रभु को देखते हैं। वे मुग्ध हुए जहाँ के तहाँ मानो चित्र लिखे से खड़े हैं। उनके शरीर पुलकित है और नेत्रों में प्रेम आंसुओं के जल की बाढ़ आ रही है। राम स्नेह मगन सब जाने, कहे प्रिय बचन सकल सन माने। प्रभु जोहार बहोर बहोरे, बचन विनीत कहें कर जोरे। श्री रामचंद्र ने उन सबको प्रेम में मग्न जाना और प्रिय वचन कहकर सबका सम्मान किया। वे बार बार प्रभु श्री रामचंद्र जी को जोहार करते हुए हाथ जोड़कर विनती वचन कहते हैं। मंगल भवन अमंगल हारे, प्रभु से दशरथ अजर बिहारी। राम सिया राम जय जय राम। अब हम नाथ सनाथ सब भय देख प्रभु पाए। भाग हमारे आगमन राउर कोसल राय। हे नाथ, प्रभु आपके चरणों का दर्शन पाकर अब हम सब सनाथ हो गए हैं। हे कौशल राज, हमारे ही भाग से आपका यहाँ शुभागमन हुआ है। धन भूमि बन पंथ पहारा, जहाँ जहाँ नाथ पाव तुम धारा। धन बिहग मग कानन चारे, सफल जन्म भय तुम्हें निहारे। हे नाथ, जहाँ जहाँ आपने अपने चरण रखे हैं, वे पृथ्वी, वन, मार्ग और पहाड़ धन्य हैं। वे वन में विचरने वाले पक्षी और पशु धन्य हैं जो आपको देखकर सफल जन्म हो गए। हम सब धन सहित परिवारा, देख दरस भर नयन तुम्हारा। केन बास भल ठाव विचारे, यहाँ सकल ऋतु रहब सुखा।